दोस्तों, इस दुनिया में सबसे बुद्धिमान प्राणी मनुष्य को माना जाता है, क्योंकि मनुष्यों के शरीर की संरचना सबसे अलग है और हम मनुष्यों का मस्तिष्क जितना काम करता है उतना किसी का नहीं करता। लेकिन दोस्तों, हमारे अलावा इस दुनिया में कुछ ऐसे प्राणी हैं जो बहुत ज़्यादा चालाक हैं, बहुत ज़्यादा बुद्धिमान हैं। तो चलिए उनके बारे में जान लेते हैं आखिर कौन कितना चालाक है। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना। यह वीडियो बनाने में, यह इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने में काफ़ी मेहनत लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और आप इस वीडियो को शेयर भी कर देना ताकि और लोग भी इसके बारे में जान पाएँ। और आप चैनल को Subscribe करके घंटी को ऑल पे कर देना। नंबर वन, कौवा। हालांकि दोस्तों, पांच पक्षियों को सबसे ज़्यादा बुद्धिमान माना जाता है। पहला तोता, दूसरा मैना, तीसरा बाज, चौथा कबूतर और पांचवा कौवा। जैसा कि आप लोग जानते हैं, तोता और मैना को कुछ ही दिनों में मनुष्यों की भाषा सिखाई जा सकती है, जबकि प्राचीन काल में बाज और कबूतरों से संदेश को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का काम किया जाता था। दूसरी ओर फिलीपींस में पाए जाने वाले बोया पक्षी अपने घोंसले के चारों ओर प्रकाश के लिए जुगनुओं को भरकर लटका देते थे। ऐसा कार्य कोई बुद्धिमान पक्षी ही कर सकता है। और दोस्तों, आप सभी लोग यह चीज़ तो जानते होंगे, प्रूडोल नाम के भूरे रंग का नर तोता जो अफ्रीका में पाया जाता है, वह सबसे बतूनी तोता है। Number two, dolphin. दोस्तों, डॉल्फिन को सबसे बुद्धिमान मछली माना जाता है। रोमानिया में डॉल्फिन को मारना मानव हत्या के समान है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको दंड भी दिया जाएगा। एक शोध में यह पता चला है कि धरती में दो सबसे बुद्धिमान प्रजातियां हैं, पहला इंसान और दूसरा डॉल्फिन। डॉल्फिन भी इंसानों की तरह सोचती है और समझती है, बस वह बोल नहीं सकती। लेकिन दोस्तों, कई शोधकर्ता यह कहते हैं कि डॉल्फिन तो इंसानों से भी कहीं ज़्यादा बुद्धिमान और संवेदनशील है। डॉल्फिन किसी महिला के गर्भावस्था शिशु की धड़कन की आवाज़ तक सुन लेती है। डॉल्फिन में दिमाग और शरीर का अनुपात इंसानों जैसा होता है। यह आसानी से दूसरी भाषा को पहचान लेती है और साथ मिलकर समस्या को हल करती है। यही नहीं, शीशे में खुद को देखकर यह पहचान भी कर सकती है। डॉल्फिन आपस में संवाद करती हैं। नंबर थ्री, चिंपैंजी। दोस्तों, दुनिया का सबसे बुद्धिमान पशु चिंपैंजी है। चिंपैंजी और मनुष्य के निन्यानवे परसेंट डीएनए समान होते हैं। केवल चिंपैंजी ही एक ऐसा पशु है जो मुस्कुराता है। यह बुद्धिमान और चालाक प्राणी है। हमारे द्वारा कही जाने वाली भाषा को यह तुरंत समझ लेते हैं और अगर इनसे संकेतों में बात की जाए तो यह उस संकेत को अच्छी तरह से पकड़ लेते हैं। पशुओं में चिंपैंजी के अलावा हाथी और कुत्ता भी बहुत ज़्यादा बुद्धिमान माने जाते हैं। हाथी बुद्धिमत्ता का प्रतीक माना जाता है और अपनी स्मरण शक्ति तथा बुद्धिमानी के लिए यह प्रसिद्ध भी है।
इनकी बुद्धिमानी डॉल्फिन तथा वन मानुष के बराबर मानी जाती है। अगर किसी कुत्ते को ट्रेनिंग दी जाए तो यह बुद्धिमत्ता में सबसे नंबर वन पर आ सकता है। कुत्ते को सूंघने और समझने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा होती है, यह तो आप सभी लोग जानते होंगे, और यह मनुष्य के काफ़ी अच्छे दोस्त भी होते हैं। नंबर फोर, Penguin. दोस्तों, यह एक उभयचारी प्राणी है जो जल में रहने के साथ साथ ही धरती पर भी रहने में सक्षम है। यह बहुत बुद्धिमान है जो कि खुद को शीशे में पहचान सकती है, लेकिन यह कभी भी अपने बुद्धि का प्रदर्शन नहीं करते। अगर आप इसे पुकारते हो तो यह आपकी आवाज़ सुनकर दौड़ी चली आएगी। नंबर फाइव, चींटी। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, चींटी का दिमाग सबसे छोटा होता है, लेकिन इसकी बुद्धिमत्ता सबसे बड़ी है। शोधकर्ता मानते हैं कि इसकी प्लानिंग और हरकतों से समझ में आ जाता है कि यह कितनी बुद्धिमान है। यह जमीन के भीतर एक नगर का निर्माण कर देती है और फिर वहां पर यह पूरी बारिश में मजे से रहती है। दोस्तों, कई शोधकर्ता बताते हैं कि इसे भूकंप और कई तरह के प्राकृतिक आपदाओं का पहले से ही अनुमान लग जाता है। तो फिलहाल दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको क्या लगता है इन सारे जानवर, इन सारे जीवों में कौन सबसे बुद्धिमान है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।